हे एवरिवान मैं जोती स्वागत करती हूँ आपका मेरे इस विडियो में आज हम करेंगे कम्प्लीट फीट केर वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट यानि कि घर पे किचन के समान से जो भी आपके पास अबलेबल है किचन में उसी से हम करेंगे तो तीन आसान से स्टेप है पहला है क्ल लेना है करीब दो लीटर पानी हमें गर्म करना है थोड़ा सा गर्म करना है गुन गुना जो करते हैं यहां पे मैंने गैस पे गरम कर ले अब हमें चाहिए एक आपको किच तरा का टब यानि की पैरों को रखने के लिए।motion में नहीं कि और यह पे सावर जेल कर लेंगे बिल्कुल एक पूरा साबुत एक नीम्बू कर रहा है हमें इसमें निचोड़ देना है और उसके चिलके जो हैं उसी में हमें पानी में रख देना है उसके बाद फिर हम नमक आड़ करेंगे एक बड़ा चमच हम उसमें नमक आड़ करेंगे ताकि हमारे पैरों को आराम मिले उसके बाद हम थोड़ा सा एक दू स्लाइस और भी नीबू का उसमें हम रख लेंगे ताकि हम अपने पैरों को अच्छे से क्लीन कर सके तो तयार है हमारा क्लीन अप वाटर यहाँ पे तयार है उस पे हमें अपने पैरों को धीरे-दीरे रखा चेक करना है आपको ज़्यादा गर्म नहीं करना है बिल्खुल बिल्गुना करना है गुन-गुना जो कहते हैं आपका हाथ आप चेक करके देख लो ज़्यादा गर्म ना हो तो आप अपने पैरों को उस पे गुन-गुने पानी में रखो और जो आपने यहाँ पे नीबू उसमें कुछ स्लाइसे काटके रखे उससे अपने पैरों को रगड़िए और जितने भी उसके नरस है वो अपने पैरों पे निचोड़ के आप लगा लें कुछा इस तरह से आपके बीना रस वाले नीबू बच जाने वाले हैं तो इस क्लीन अप के लिए तो लाइक बनता है क्योंकि काफी जादा एफेक्टिव क्लीन अप है एक बारी में आप देखें आपके पैरों की गंदकी बिलकुल साफ होने वाली है तो इस clean up के लिए इस वीडियो को लाइक करना तो बनता है I hope जरूर आपने इस वीडियो को लाइक कर दिया होगा क्योंकि हम काफी मैनत करते हैं आपको वीडियो बनाने के लिए हमें काफी ज़्यादा मैनत करने पड़ती है ताकि आपकी problem जो solve हो जाए आपको जो भी life में समश्या आ रही हो clean up से skin care से जोड़ी हो आपकी problem solve हो जाए तो यहाँ पे मेरा clean up हो चुका है तयार मैने पैरो को अपना बाहर निकाल लिया है अब हमारी बारी आती है scrub करने के हमें लेना है coffee powder उसमें हमें add करना है scrub sorry honey add करनी है आपको इतनी honey add करनी है कि दोनों अच्छे से mix हो जाए क्योंकि honey आपके पैरो को नमी देगी आपकी रूखी जो पैर होती है वो आपकी बिल्कुल खतम हो जाने वाली है तो हमने इस paste को अच्छे से देखी कुछ अस तरह से बना लिया है और paste हमारा तयार हो गया है अब हम इसे पैरों पे gently rub करेंगे gently हम जैसे scrub करते हैं अपने face पे ठीक उसी तरह से अपने पैरों पे ये काफी जादा जो बोलते हैं आपको इसकी जो मितलब fair आपको अपने पैर देखने को मिलेंगा और जितने भी गंदकी है आपके पैरों में इधर उधर जो लगी विरती काली काली हमारे पैर हो जाते हैं इस scrub से ये इतना ज़ादा सरदार scrub है कि आपके पैरों के सारी गंदकी साफ हो जाएगी इस बार इस scrub को आप जरूर ट्राय करें काफी ज़ादा effective scrub है ये तो यहाँ पे मैंने दोनों पैरों पे apply कर लिया है तो इतना ज़ादा ये असरदार scrub है आप देखेंगे आपके पैरों के सारी गंदकी मैल जमेवे साफ हो जाएगी और आपका पैर बिल्कुल गोरा निक्राय smooth दीखेगा तो इस scrub के लिए subscribe करना इस channel को बनता है ताकि इसी तरह की खूप सारी magical skincare आपके तक पहुचती रहे और आप ट्राय करते रहे और आपकी जो problem है आपकी जो life की समस्या है skincare से जोड़ी वो आपकी खतम हो जाए बाकि जो भी आपकी कोरी हो कुछ भी पूछना चाहते हैं तो comment में जरूर पूछे तो यहाँ पे gently मैंने अपने पैरों को अच्छे से massage कर लिया है scrub कर लिया है अब बारी आती है 10 minute आपको छोड़ना है 5-10 minute उसके बाद हम अपने पैरों को धो लेंगे नॉर्मल वाटर से धोएंगे फिर हम अपने पैरों को अच्छे से पोश लेना है फिर आप बारी आती है massage करने की जो last step है और तीसरे step है आपके पैरों को moisture करने के लिए तकि रूखी बिल्कुल ना रखे बिल्कुल soft soft से सुन्दर से पैर आपके देखे आपको लेना है नारियल का तेल coconut oil उसकी दो चार बुल्दे अपने पैरों पे लगानी और अच्छे से massage करनी है आप देखेंगे आपने इसे हपते में एक बारी यूज़ करना यानि कि मेहने में वीडियो को लाइक करना भी बिल्कुल ना भूले थांक्स पो वाचिंग बाई